Saint Thomas School, admission open from nursery to ninth and class eleventh. श्री शंकराचार्य स्वामी के स्वागत कार्यक्रम को लेकर एक समीक्षात्मक बैठक का किया गया आयोजन। श्री राम मंदिर शिमला में श्री शंकराचार्य स्वागत समिति के अंतर्गत श्री शंकराचार्य स्वामी के स्वागत कार्यक्रम को लेकर एक समीक्षात्मक बैठक का आयोजन किया गया, जिसमें कार्यक्रम को लेकर जिम्मेदारियां तय की गई। समीक्षा बैठक में स्वागत समिति कोर ग्रुप के सदस्यों एवं गौ क्रांति मंच के पदाधिकारी विशेष तौर पर उपस्थित रहे। समिति के प्रधान अक्षय भारद्वाज ने कहा कि श्री शंकराचार्य जी द्वारा संपूर्ण भारत में गौ हत्या के विरुद्ध कानून बनाने की मांग को लेकर जागरूकता का अलख जगाया जा रहा है।
और श्री शंकराचार्य जी के स्वागत का पूरा जिम्मेवारी हमारे ऊपर है। जी, आगामी दिनों में 24 तारीख को गौध्वज स्थापना के प्रोग्राम के तहत तैंतीसवां पड़ाव हिमाचल है। तो शंकराचार्य स्वामी जी पूरे देश की यात्रा करके हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला में पहुँचने वाले हैं और यहाँ पे प्रोग्राम रखा गया है गौध्वज स्थापना तथा संबोधन जनसभा का। तो स्वामी श्री यहाँ पहुँचेंगे और अपनी बात रखेंगे और ध्वज की स्थापना करेंगे जो युगों युगों तक गौ रक्षा के लिए एक प्रतीक बनेगा और हमारे सनातनियों की एकता के लिए वो उद्घोष करेंगे। जी, ये समीक्षा बैठक हमने आयोजित की है आज के लिए, तो इसमें सारे प्रोग्राम पे डिटेल में चर्चा की गई है और जिम्मेवारियाँ दी गई है, कौन क्या करेगा और किस किस की जिम्मेवारियाँ हैं, किस तरह से इस प्रोग्राम को किया जाएगा, आने वाले समय में क्या-क्या हमारी स्ट्रेटजी रहेगी और किस किस तरह से हम इसको अपनी जिम्मेवारियों को निभाएंगे।
कितने?
जी, ये कार्यक्रम एक ही दिन का है। 24 तारीख को महाराज श्री जाखू मंदिर में साढ़े दस बजे एकांत दर्शन के लिए जाएंगे। वहाँ से बारह बजे राम मंदिर के लिए पहुँचेंगे। राम मंदिर में गौ ध्वज स्थापना कर कर और संबोधन करके तीन बजे देहरादून के लिए प्रस्थान कर जाएंगे, क्योंकि अगला पड़ाव देहरादून है उनका।
Bureau report, city channel, Shimla.